Hi guys, welcome to our channel Hanishka's world. So guys, ये Hanishka की Mamu ki shaadi का Part two है। पार्ट वन में हम आपको Shagun दिखा चुके हैं और इस पार्ट में हम शादी कवर करेंगे। अभी हम रात को Shagun डाल के वापस आ चुके हैं और यहाँ पे Hanishka के मामू को तेल चढ़ाया जा रहा है। यहाँ पे एक कंजक और सारी मैरिड लेडीज लड़के को तेल चढ़ाती हैं। सो फ्रेंड्स, ये एक गाना होता है जो भाई की शादी में बहनें उसको बांधती हैं और जिसके बाद बहुत ही अच्छा Shagun मिलता है। और अभी मैं ये बांधने लगी हूँ।
तो ये ये टेंशन मेरे मेरे ख्याल में टेंशन बनती जा रही है, टेंशन।
Shagun भी दिंदे आने। Shagun भी दे देते हैं इसको, डबल करके मुझे मिलेगा।
अभी देखो कितना Shagun मिलता है इसको। और इसके बाद ये कहीं पे घूमने नहीं जा सकता बाहर अकेले।
हाँ, लड़के इसके बाद घर से निकलना बंद हो जाते हैं जब तक शादी नहीं होती उनकी। तो अभी आप कल से कहीं नहीं जाओगे।
जब तक एक से दो नहीं हो जाते।
ये लड़के के भाभी लड़के को मेहंदी लगा रहे हैं।
और अभी रस्म आ गई है मेहंदी लगाने की, जिसमें भाभी अपने देवर को मेहंदी लगाती है। मेहंदी में लड़की का नाम भी बहुत प्यारा सा लिखा जा रहा है। अभी सुबह हो गई है और थोड़ी ही देर में सारे शादी के लिए रेडी हो जाएंगे, लेकिन बारात जाने से पहले जो सबसे पहली रस्म होती है बटना और हल्दी लगाने की, वो निभाई जा रही है। तो मुझे थोड़ी सी जल्दी थी, मैंने पार्लर जाना था, तो सबसे पहले हल्दी और बटना मैंने ही लगाया। सो गाइस, बटने का सारा काम खत्म हो गया है और अब मैं और हनिष्का जा रहे हैं ब्यूटी पार्लर में रेडी होने के लिए। तो अभी मैं जा रही हूँ अपना ड्रेस वेयर करने और उसके बाद मुझे रेडी किया जाएगा। तो तब तक पहले दीदी इसको देखेंगी हनिष्का को, और मैं अभी से ड्रेस डाल के आती हूँ। सो गाइज, हम हो चुके हैं शादी के लिए रेडी और कलर कॉम्बिनेशन आप हमारा देख सकते हो, बिल्कुल मैचिंग मैचिंग है और एसेसरी भी हमारी मैचिंग है, लेकिन ब्यूटीफुल ज्यादा मैं ही लग रही हूँ।
हनिष्का लग रही है, हनिष्का ज्यादा सुंदर लग रही है। हनिष्का तो लग रही है जैसे वो अलादीन में नहीं आता जैस्मिन, वैसे लग रही है। हनिष्का तो सबसे ज्यादा सुंदर लग रही है। पर मेरे को कलर कॉम्बिनेशन करना पड़ेगा अभी, है ना, इनके साथ मैचिंग।
हमारे घर वापस आने से पहले ही दूल्हे को पगड़ी बांधने की रस्म स्टार्ट हो चुकी थी। तो जैसे ही हम घर वापस आए तो बहन की जो रस्म होती है दूल्हे को सेहरा पहनाना, हमने वो पहनाया। और इतनी देर में बाहर बैंड बाजों की आवाज सुनाई दी। बारात निकलते ही सबसे पहले भाभी द्वारा देवर को सुरमा डालने की रस्म की गई और उसके बाद हम पहुंच गए गुरुद्वारा में फेरे करने के लिए।
लाडो परदेसण होई है। तेरा शगन दा चढ़िया आवो सखियों नी मेरा सजना।
फेरे होने के बाद जब हम बारातियों ने लड़की वालों से मिल लिया तो अब रस्म आ गई रिबन कटाई की, जहां पे सालियों ने नाका लगाया था अपने जीजा जी से मोटी रकम वसूलने के लिए। यहाँ पे रस्म कुछ ऐसी थी कि जब दुल्हन स्टेज पे आती है तो दूल्हे के भाई दुल्हन की जगह को कवर करके बैठ जाते हैं और जब तक Shagun का लिफाफा उनके हाथ में नहीं आता वो उसकी जगह नहीं छोड़ते। शादी करने के बाद जब दूल्हा दुल्हन घर वापस आते हैं तो सबसे पहले मामी उनकी आरती करती है और दूल्हे की माँ उससे पानी वारती है, जो पानी दूल्हे ने रोकना होता है अपनी माँ को पीने से। सो गाइस, शादी के बाद जो पहली रस्म होती है ननद की वो शुरू होने जा रही है। अभी मैं खोलूंगी सूटकेस और ये सूटकेस जो है वो ननद ओपन करती है। अभी मैं करने जा रही हूँ, देखते हैं इसमें से क्या क्या निकलता है। भाभी बताएंगे किसमें क्या क्या है। भाभी बताइए। तो ये Shagun होता है ननद का सूटकेस ओपन करने का। जो पहला ड्रेस है वो मुझे ही मिला है, पहला सूट। अब जो बाकी है वो सारे चाची, मासी, मामी, सास, भाभी सबके होंगे, तो वो मम्मी अब डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। मुझे मेरा मिल गया, मैं अभी साइड पे हो रही हूँ। और ये हमारी छोटी बहन है, छोटी ननद, जो कनाडा में बैठी हुई है, लेकिन इसने शा, पूरी शादी देखी है। से हाय।
हेलो। और ये हमारी बीच वाली ननद है, इसने पूरी शादी लाइव देखी है, ये फ्रंट पे कभी नहीं आई। तो बेसिकली हम तीन बहनें हैं, एक कनाडा में बैठी है, एक यहाँ है और एक यहाँ पे है। शादी की अगली सुबह बधाई मांगने वालों का आना जाना स्टार्ट हो गया। सो गाइस, शादी के बाद ये रस्म होती है कि भाभी को उनकी ननद रेडी करती हैं। बड़ी भाभी को भी मैंने रेडी किया था, पर तब हम यूट्यूबर नहीं थे, Vlog नहीं बनाते थे। और अभी छोटी भाभी को रेडी कर रही हूँ तो कहते हैं बड़ी भाभी को भी साथ में रेडी करना है, तो ये हम Vlog में कवर कर रहे हैं। तो चलो गाइस, रेडी करना स्टार्ट करते हैं।
के शहर में तूने विदाइयां कैसे लिखी मर जानिया, कैसे बताए ओ रब्बा सही नहीं हो जा।
और अभी हम रेडी करेंगे बड़ी भाभी को। Shagun की मोटी रकम पाके मैं तो हो गई बहुत ज्यादा खुश। शादी के अगले दिन एक रस्म होती है अपने जठेरों को पूजने की, और यहाँ पे ये परिक्रमा कर रहे हैं और अपने जठेरों को पूज रहे हैं। हमारे यहाँ पंजाब में इनको स्टैलियाँ भी बोलते हैं। ये शादी की सबसे लास्ट रस्म है जिसको पंजाब में पट बिठाई बोलते हैं। सो गाइज, इन्हीं सारी रस्मों के साथ हमने तो शादी में बहुत मस्ती करी, बहुत एंजॉय किया। और अगर आपको भी हमारा शादी का Vlog अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना।